नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट अज सामलेकूम नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूँ नादिया अगर आप अपना स्किन टोन नैश्रल इंग्रीडिंट्स को इस्तमाल करते हुए एक से दो शेड लाइटर करना चाहते हैं तो इसके लिए मुलतानी मिट्टी लें और इसमें आलू करस, टमाटर करस और लीमू करस शामिल करें अची तरह से पेस्ट बना लें और फेस वाश करने के बाद फेस पर अप्लाए कर लें इसके बाद फेस को वाश करें इसके बाद वन फॉर्थ कप पानी लें और इसमें वन फॉर्थ कप कच्चा दूथ शामिल करें अच्छी तरह से मिक्स करें और कॉटन के साथ अपने फेस पर टैप टैप करते हुए अपलाए करें और इसको भी फेस और नेक पर 15-20 मिनट तक लगा रहने दें और इसके बाद पानी से वाश कर लें ये रेमिडी आप हफते में दो बार इस्तमाल कर सकते हैं नेशरल इंग्रीडियंट्स को इस्तमाल करते हुए आपका स्किन टोन एक से दो शेर्ड लाइटर हो सकता है अगर आपकी स्किन ड्राय है तो आप मुलतानी मिट्टी को स्किप करके मसूर दाल पाउडर भी इस्तमाल कर सकते हैं और इसके इलावा लेमन जूस को भी स्किप कर सकते हैं स्किन टोन को नेशरल इंग्रीडियंट्स के साथ एक से दो शेर्ड लाइटर करने के लिए और नेशरल ग्लो के लिए यूज दिस रेमिडी तिल नेक्स टाइम अलाहनी के बाद ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानेट से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए